जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। यदि आप डिफेंस सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं और चाहे आप मेल्स हैं और फीमेल्स हैं तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है काफ़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ एक नई भर्ती के बारे में, एक नई भर्ती के Notification के बारे में, जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और सेना में जाने के अपने सपने को पूरा कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ असम राइफल्स भर्ती Notification के बारे में। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं दोस्तों, मैं असम राइफल की ही बात कर रहा हूँ। इस वीडियो में हम जानेंगे कि इनका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो कब से शुरू होगा, कब तक चलेगा, कितनी इसमें एज रखी गई है, कितनी इसमें वैकेंसीज है, कब कब इसका टेस्ट होगा, क्या टेस्ट का प्रोसीजर है और इतनी इसके बारे में जितनी भी जानकारी होगी मैं आपको इसी वीडियो के माध्यम से देने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों, कुछ लोगों के मन में, कुछ साथियों के मन में ये डाउट उठ रहे होंगे कि अभी हमने कुछ दिन पहले ही एसएससी का जो फॉर्म फिलअप किया था तो उसमें भी एआर या असम राइफल करके हमारी वैकेंसीज थी। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, जो एसएससी के थ्रू जो असम राइफल्स की जो पोस्टें भरी जा रही है वो केवल और केवल जीडी की है। लेकिन यहाँ पर हम क्लरिकल की, यहाँ पर आप पर्सनल असिस्टेंट की या अन्य ट्रेड्स की जो भर्तियों के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो असम राइफल्स का जो हेडक्वार्टर है जो शिलोंग में स्थित है, वहाँ से जो है भर्ती का Notification रिलीज़ हुआ है, जिसमें आपको 1230 जो है पोस्टें देखने को मिलेंगी और ये ऑल इंडिया लेवल की पोस्टें हैं। इसमें मेल और फीमेल्स दोनों कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यदि आपको इसका फॉर्म सबमिट करना है तो इसके लिए आपको विजिट करना होगा W W dot Assam rifles dot G O V dot in पे और वहाँ जाके आपको ये फॉर्म फिलअप करना होगा। ये फॉर्म जो है भरने की जो डेट है, जैसे आज है 11 सितंबर 2021, तो आज के ही दिन से यानी कि 11 सितंबर 2021 से ही असम राइफल के जो फॉर्म है वो भरना शुरू हो गए हैं और इसकी जो लास्ट डेट है वो है 25 अक्टूबर 2021, यानी कि आपको 25 अक्टूबर से पहले पहले जो अपना फॉर्म सबमिट कर देना है। इसके बाद यदि आप अपना फॉर्म भरते हैं तो इसको कंसिडर नहीं किया जाएगा। और यहाँ पर जो वैकेंसीज है ये मैं पहले भी बता चुका हूँ आपको कि ऑल इंडिया लेवल की है। और यहाँ पर अगर मैं फ़ीस की बात करूँ, जैसे ही हम कोई भी फॉर्म भरने जाते हैं तो थोड़ा सा फ़ीस का भी हमें आइडिया होना चाहिए। तो डिफरेंट रेट्स के लिए अलग-अलग फ़ीस है। इसमें आपको या तो दो सौ रुपये फ़ीस देना पड़ेगी या तो आपको हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस देना पड़ेगी। डिपेंड करेगा कि आप किस ट्रेड का चुनाव करते हैं। और ट्रेड के बारे में पूरी जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का नंबर दे दिया जाएगा। जिस किसी को भी इसके बारे में पूरी जानकारी चाहिए होगी मैं उसको जो है इसका पीडीएफ Notification का सेंड कर दूंगा, ताकि आप उस पीडीएफ के माध्यम से जो है अपना ट्रेड का चुनाव कर सके अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। और यहाँ पर अब बात आती है एज की। यदि आप फॉर्म भरने जा रहे हैं तो आपकी एज जो है 18 से 23 के बीच में होनी चाहिए, या तो 18 से 25 के बीच में होनी चाहिए, या कुछ ट्रेड्स में 18 से 28 के बीच में भी है। तो इस सभी का चुनाव आपने उसी पीडीएफ से करना है जो मैं आपको व्हाट्सएप करूँगा। और साथ ही साथ इसमें जो एज, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसकी जो कैलकुलेशन आपको करनी है वो करनी है 1 अगस्त 2021 से। तो आपने अपनी इसमें डेट ऑफ बर्थ का कैलकुलेशन कर लेना है।
तो यदि मैं भर्ती की बात करूँ या क्वालिफ़िकेशन की बात करूँ तो इस भर्ती के लिए आपकी क्वालिफ़िकेशन या तो दसवीं मांगी गई है या तो कुछ ट्रेड्स के लिए आपको आईटीआई या ग्रेजुएशन की डिमांड रखी गई है, तो सारा आपको उसी नोटिफिकेशन से क्लियर हो जाएगा। तो उसको आपने डीपली देखना है। ये बहुत ही बड़ा नोटिफिकेशन है। अगर इसके बारे में मैं पूरी जानकारी देता चलूँ तो तकरीबन एक घंटे का हमारा वीडियो बन जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पर आपका सबसे पहले होगा फिजिकल टेस्ट, जिसमें आपको यदि मैं बॉयज़ की बात करूं तो उनको जो है पाँच किलोमीटर का रेस चौबीस मिनट में पूरा करना है, और यदि मैं फीमेल्स की बात करूं तो उनको वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर जो है साढ़े आठ मिनट में पूरा करना है। जैसे ही आपका फिजिकल क्वालिफाई हो जाएगा उसके बाद जो है आपका रिटर्न होगा। रिटर्न आपका मैक्सिमम हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है, जिसमें जो जनरल जो कैटेगरीज़ के जो बच्चे हैं उनको थर्टी फाइव परसेंट मिनिमम मार्क्स लेना ही पड़ेंगे, पास मार्क्स जिसे हम कहते हैं, और अन्य पिछड़ा वर्ग या जनजातियों के लिए जो है थर्टी थ्री परसेंट का इसमें रखा गया है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि एनसीसी यानी कि नेशनल कैडेट कोर के यदि आप कैडेट हैं तो यदि आपके पास एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है तो आपको इसके दो नंबर मिलने वाले हैं। यदि आपके पास बी है तो तीन नंबर मिलने वाले हैं, और यदि आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर आपको जुड़ जाएंगे पाँच नंबर। और साथ ही साथ आपने ये ध्यान भी रखना है कि ये जो टेस्ट का जो प्रोसेस है वो शुरू हो जाएगा एक दिसंबर से। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर इन्होंने टेम्परेरी आपको शेड्यूल दे दिया है कि एक दिसंबर से जो है हम अपनी भर्तियाँ शुरू कर देंगे। और जितने भी मेरे साथी इंटरेस्टेड है वो इस भर्ती के लिए समय रहते यानी कि पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस से पहले ही जो है आवेदन कर लें। साथ ही साथ यहाँ पर जिस जिसको भी नोटिफिकेशन चाहिए होगी वो मुझे व्हाट्सएप कर दें, क्योंकि यहाँ पर हर स्टेट्स के लिए अलग-अलग वैकेंसीज़ है, हर यूनियन टेरिटरीज़ के लिए अलग-अलग वैकेंसीज़ है। तो आप अपनी स्टेट के अकॉर्डिंग अपनी वैकेंसीज़ भी देख सकते हैं कि किस उस नोटिफिकेशन में, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं सभी स्टेट सभी केंद्र शासित प्रदेशों की फिर से बात करने लगूँ तो काफ़ी लंबा हमारा वीडियो हो जाएगा। तो इसीलिए आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। मेरा मेन मुद्दा था आपको ये बताना कि आप इस फॉर्म को कब से कब तक फिलअप कर सकते हैं और जनरल इसमें रिक्वायरमेंट की आपको क्या ज़रूरत है, और आप अपने एजुकेशन के अकॉर्डिंग आज अपने अकॉर्डिंग जो है अपने स्टेट का आप चुनाव कर सकते हैं और इस भर्ती में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों काफ़ी मेरे ऐसे साथी हैं जो काफ़ी लंबे समय भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उन्हें हर बार असफलता ही मिलती है। तो अपनी हिम्मत ना हारें, क्योंकि जिस दिन किस्मत में होगा आप मेहनत पे लगे रहें, आपको भर्ती ज़रूर मिलेगी। क्योंकि जैसे कहते हैं ना, दाने दाने पे लिखा होता है खाने वाले का नाम, वैसे ही हर भर्ती में जो युवा भर्ती होते हैं उसमें लिखा होता है उनका नाम। तो आपने मेहनत करते रहना है, खुद पे भरोसा रहना रखना है, डटे रहना है। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।